हलो नमस्ते तो कैसे हैं आप सब लोग नौनवेज की बाद हो और प्रांस पीछे रह जाए ऐसा तो होई नहीं सकता कुछ लोगों को प्रांस खाना बहुत पसंद होता है पर उनको ऐसा लगते हैं कि प्रांस बनाना बहुत मुश्किल होगा तो आज मैं आपके लिए बहुत ही टेश्टी और इजी रेशीप लेकर आई हूँ तो चलिए देखते हैं उसको तो ये देखिए सबसे पहले यहां पर मैंने प्रांस को अच्छे से क्लीन करके ले लिए हैं इसका छिल्टा निकाल दिया है और ये देखिए प्रांस को बीच में से मैंने कट करके इसके अंदर जो भी गंद की थी वो भी निकाल के इसको दो तिन बार पानी में वाश करके ले लिया है तो आपको भी बिल्कुल ऐसे ही प्रांस लेना है ये रेसिपी के लिए तो इसको हम बनाएंगे गार्लिक में तो यहां पे मैंने बहुत सारा लसुन छील कर ले लिया है इसमें हम सिर्फ मसाले के लिए लसुन ही ज़्यादा एड़ करेंगे तो यहां पे मैंने बहुत सारा लसुन ले लिया और इसको हम एकदम बारी कूट लेंगे आप इसको मिक्सर में भी कर सकते हैं बारी तो यहां पे मैंने एक पैन ले लिया है उसमें मैं डालूँगी थोड़ा सा ओयल ताकि हमारा बटर जल ना जाए तो यहां पर देखिए मैंने ऑइल डालने के बाद बटर डाला है बटर भी मैंने बहुत सारा ही लिया है इसमें तो जैसे ही बटर दीरे-दीरे पीगलता है तो हम इसको जलाएंगे नहीं इसको एकदम दीमियाज पर पीगलने दे बटर जलेगा तो टेस्ट खराब हो है अभी हमने जैसे ही बटर पीगलेगा हम उसमें डाल देंगे हमें लसुन को जारा पकारा नहीं है हलका दीमी आज पर इसको 20 या 30 सेकंड के लिए चला लेना है ताकि इसका कच्चापन निकल जाए और बटर के साथ इसका एक स्ट्रॉंग फ्लेवर आ जाए तो यह देख काट लिया है में द那 बारिक है कर लिॉह भी मिर्च धालिक के ट्रॉंग मिला थे हैं तो यह देखिया हमने यहां पर आड़ कर लिया है कि अभी हमें इसको दो मिनिट के लिए मेडियम फ्लेंपे चलाते रहना है ताकि वटर और यह जो लसुन का पैसए भी म देया ने पर आ यहां पर हम ने इस Derek almost t їх के इस्के इस आप इसा करा प्रोंब इसका अब क्रॉंस को एसे पूरे पैन में ऐसे फिला के रग देंगे तक हर सब्सक्रान कर देख दोंग्ध के पाँज के लिए निदीम में इसे मिडियम आज पर आज तो आप देख सकते हैं da PEPSONC में पानी बहुत चुटा है इसमें पानी बिल्कुल नहीं चुटा है प्रनीक हे स्कवाइं सुटी कि चुटा है और इसका कलर भी देखिए कि फीक एस मस्थे को गया है आपको इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं रखना है तो अभी हम क्या करेंगे? इसको अच्छे से हमने मिक्स कर लिये वापिस से और इसमें थोड़ा सा हम नमक डाल देंगे बटर डाला है हमने अल्रेडी तो हम इसमें हल्का सा ही नमक डालेंगे वरना ये salty हो जाएगा ज्यादा नमक लग जाएगा इसमें तो अभी हम इसको वापिस से ढखके छोड़ देंगे तब तक के लिए जब तक इसका पानी खतम नहीं होता इसमें तो हमने इसको दीमी आज पे छोड़ दिया था तो ये देखिए इसका पानी खतम ही हो चुका है अभी हम इसको वापिस से मिला लेते हैं तो जितने हमें अभी फिलहाल के लिए जितना ड्राई चाहिए उतना प्रॉंस ये ड्राई हो चुका है तो अभी हम इसको वापिस से हलका हलका सा मिक्स कर लेंगे और इस पे मसाला डाल लेते हैं की दो मेंने काली मिरच पाउडेर हलका सा एड कर दिया है ऊपर से और यहाँपे मैं डाल रहे हूं चिली फ्लेक तो यहाँ पे हम मिर्ची पाउडर का यूज नहीं करें अगर आपके पास चिली फ्लेक नहीं है तो आप यूज कर सकते हैं पर चिली फ्लेक डालोगे तो इसका कलर और टेश्ट बहुत अच्छाएगा तो यह देखिए मैंने यहाँ पे चिली फ्लेक एड़ कर लिया है और यह धन्या भी मैंने बारी काटके उपर से डाल दिया है और अभी हम इसको वापिस से मिक्स करेंगे हम सिर्फ मसाले के लिए बहुत कम चीज़ें यहाँ पे यूज कर रहे हैं पर आप यकीन माने हैं इस तरीके से आप बना के खाएंगे ना तो आपको प्रहुंस इतना पसंद आएगा ना कि आपना कॉमेंट बॉक्स में आके मुझे बोलेंगे कि थेंक्यू आपने यह वाली रेसीपी हमर साथ शेयर करी तो चलिए फिर आपको मैं इतनी अच्छी रेसीपी दे रही हूँ तो आपको मेरी चैनल को सब्स्क्राइब करके जाना पड़ेगा और अगर आपको रेसीपी अच्छी लगे तो आप कॉमेंट भी कर देना तो यह देखे जब तक ड्राइ होता है तब तक हम इसको चलाते रहेंगे पैन में एकदम दीमियाज पर तो यह लगबग हमारा प्रांस रेडी हो चुका है तो चलिए फिर हम इसको प्लेट में भी निकाल लेते हैं तो आप यह रेसीपी बना के बिल्कुल ट्राइ करना और मिलते हैं